हेलो फ्रेंड्स, C pie में आपका स्वागत है। और आज की एक बढ़िया वीडियो बनने वाली है। ये वीडियो है आपकी आ, TERM2 का जो कोर्स होगा आपका, उसकी वन शॉट वीडियो बनेगी और जितने भी चैप्टर आपके होंगे वो सब इसमें कैद हो जाएंगे विथ शॉर्ट फॉर्मूले और एक्सेट्रा। ये सारी की सारी चीज़ें इसमें हम ले लेंगे, ठीक है। तो शुरू कर रहे हैं। सबसे पहला जो हमारा चैप्टर आएगा वो है इलेक्ट्रोकेमिस्ट्री। कौन सा है बताओ? इलेक्ट्रोकेमिस्ट्री। तो इलेक्ट्रोकेमिस्ट्री से आपको पढ़ना क्या-क्या है और आएगा क्या-क्या, उसको ध्यान से समझना। क्वेश्चन किस टाइप के आएंगे उस सबको करते हैं। बेसिकली जो इलेक्ट्रोकेमिस्ट्री है वो इलेक्ट्रिकल, आ, किसी भी केमिकल रिएक्शन से कितनी इलेक्ट्रिसिटी जनरेट होगी या फिर इन सब के एप्लीकेशन के बारे में बताएगा। तो यहाँ से ना एक लॉ जनरेट होके आता है, ओम्स लॉ। क्या आता है बताओ? ओम्स लॉ आता है। ओम्स लॉ क्या बोलता है उसको समझें। बेसिकली ये जो ओम्स लॉ है ये रेजिस्टेंस को बताता है। किसको बताता था? रेजिस्टेंस होता है। रेजिस्टेंस क्या होता है सिंपल शब्दों में अगर कहूँ तो जो करंट का फ्लो होता है उसको एक, जो मतलब रेस्ट्रिकेटेड करेगा, मतलब फ्लो ऑफ करंट को या फिर फ्लो ऑफ इलेक्ट्रॉन को जो रेस्ट्रिकेटेड करेगा उसको क्या बोलते हैं बताओ? रेजिस्टेंस। तो R is equal to होता है V upon क्या हो जाता है बताओ? I, ठीक है। या फिर आ, अगर मैं कहूँ तो यही क्या होता है बताओ? वोल्ट अपॉन एम्पियर। क्या हो जाएगा बताओ तो? वोल्ट अपॉन एम्पियर हो जाएगा। या फिर इसी की जो यूनिट होती है वो होती है ओम। क्या होती है बताओ? ओम, ठीक है। ये हो गया। उसके बाद आता है कि रेजिस्टेंस के बाद आता है हमारे पास कंडक्टेंस आता है। तो कंडक्टेंस का भी एक फॉर्मूला होता है, conductance, conductance, conductance C is equal to होता है आपका वन अपॉन are, यानी कि वन अपॉन are. तो आर क्या होता है आपका? रेजिस्टेंस होता है। तो इसकी, इसका जो यूनिट है वो क्या बन जाएगा बताओ? ओम, आ, मतलब पर ओम हो जाएगा, यानी कि वो ओम इनवर्स, ठीक है। या फिर इसको ही साइमन भी बोलते हैं। क्या बोलते हैं इसको? Siemen, S I E M E N, या फिर ऐसे एस लिख देते हैं, ठीक है। तो यहाँ पे ना बेसिकली एक चीज़ और आती है, जैसे स्पेसिफिक कंडक्टेंस नाम की चीज़ आती है। क्या आती है बताओ? स्पेसिफिक, स्पेसिफिक कंडक्टेंस, कंडक्टेंस। अब ये स्पेसिफिक कंडक्टेंस कब आएगी उसको ध्यान से समझें कि मान लीजिए ना, अगर आपके पास कोई वायर है या फिर इलेक्ट्रोड है, दो इलेक्ट्रोड है, ऐसे कुछ एक चीज़ है, ये डब्बा है, इसके अंदर आपका एक इलेक्ट्रोड ये लगा हुआ है और एक इलेक्ट्रोड ये लगा हुआ है। दो अगर ये इलेक्ट्रोड हैं तो इन दोनों के बीच में कोई ना कोई एक क्या रही होगी बताओ? डिस्टेंस रही होगी। अगर मान लीजिए ये डिस्टेंस एल सेंटीमीटर है, और जो ये इलेक्ट्रोड का जो क्रॉस सेक्शन एरिया है वो है ए है, ठीक है ना, क्रॉस सेक्शन एरिया, और ए बराबर क्या हो जाएगा, सेंटीमीटर अगर क्यूब निकल जाएगा। तो यहाँ से हमारे पास एक आता है स्पेसिफिक रेजिस्टेंस आता है, है ना, और एक आता है स्पेसिफिक कंडक्टेंस आता है, ठीक है। अभी देखो जो स्पेसिफिक कंडक्टेंस होता है, स्पेसिफिक कंडक्टेंस को कापा से डिनोट किया जाता है। कापा बराबर वन अपॉन क्या हो जाता है बताओ, रो हो जाता है, सही है। Kappa is equal to one upon rho, या फिर इसी को, या फिर और इसी को ये भी लिखा जाता है कि kappa is equal to, kappa is equal to one upon R, one upon R into क्या हो जाएगा बताओ, एल अपॉन ए, सही है, ये हो गया आपका। अच्छा, और आपके पास ना इसके बाद आएगा इक्विवेलेंट कंडक्टेंस। नेक्स्ट होता है हमेशा आपका इक्विवेलेंट कंडक्टेंस, समझें, इक्विवेलेंट कंडक्टेंस, इक्विवेलेंट कंडक्टेंस। तो इक्विवेलेंट कंडक्टेंस को, कंडक्टेंस का सीधे सीधे फॉर्मूला लिख देते हैं, आ, पाई, आ, ये conductance of equivalent is equal to हो जाता है कापा इंटू वी हो जाता है, है ना। या फिर इसी को एक और तरीके से भी लिखा जाता है कापा इंटू थाउजेंड, है ना, अपॉन क्या हो जाता है बताओ आपका सी ऑफ इक्विवेलेंट, ठीक है। या फिर इसी को लिखा जाता है kappa into, kappa into one thousand upon normality, क्या लिखा जाता है, नॉर्मेलिटी लिखा जाता है, ठीक है। और हाँ, इसकी ना यूनिट पूछी जाएगी, अगर इसकी यूनिट आएगी तो इसकी यूनिट होती है हमेशा पर ओम, है ना, पर ओम सेंटीमीटर स्क्वायर, ठीक है। ग्राम इक्विवेलेंट, ग्राम इक्विवेलेंट, ठीक है, ये आ गया आपके पास। या फिर साइमन सेंटीमीटर स्क्वायर भी आ जाता है, है ना, ये हो गया। उसके बाद आपको पूछा जाता है कि मान लीजिए ना आपके पास एक कोई आ, बीकर है, बीकर के अंदर आप सॉल्ट को डाल रहे हैं और वो सॉल्ट हो आपका स्प्रेंगली सॉल्यूबल, क्या हो बताओ, स्प्रेंगली सॉल्यूबल। जैसे स्प्रेंगली सॉल्यूबल कौन कौन से होते हैं, एक हो गया आपका जैसे ए जी सी एल होता है, या फिर आपका B A S O four होता है। इस टाइप के जो सॉल्यूशन होंगे उनके लिए सॉल्युबिलिटी निकालेंगे। क्या निकालेंगे बताओ, सॉल्युबिलिटी। सॉल्युबिलिटी बराबर हो जाएगा यहाँ पे आपका kappa into, kappa into one thousand upon क्या हो जाएगा बताओ, not equilibrium पर मोल, है ना। इसकी जो यूनिट आती है ये आती है मोल इनवर्स, ये आ जाएगी, ठीक है, ये हो गया। उसके बाद चलते हैं, इसी में एक और चीज़ पूछी जाती है, कोलराउश लॉ। इसमें बहुत इंपॉर्टेंट रहता है कोलराउश लॉ, उसको ध्यान से देखना। कोलराउश लॉ, कोलराउश लॉ, देखिए कोलराउश लॉ है क्या चीज़, उसको समझें। कोलराउश लॉ क्या बोलता है कि जो मोलर कंडक्टेंस होता है ना, क्या होता है बोलता है मोलर कंडक्टेंस, मोलर कंडक्टेंस होता है आपका, आ, ये मोलर कंडक्टेंस हो गया इज इक्वल टू यानी कि आपके पास x lambda c और x sorry y lambda naught, ठीक है ना। यहाँ पे थोड़ा सा वो कर लेते हैं, y lambda not, ठीक है, क्या बोलते हैं इसको, y lambda not, ठीक है। और ये क्या होगा बताओ, a होगा। तो जान लेते हैं भाई a और लेमडा ए और लेमडा ए क्या है उसको जान लेते हैं ना, कि ये लेमडा क्या चीज़ें हैं। सुने, जो लेमडा नॉट सी है, लेमडा नॉट सी क्या है और लेमडा नॉट ए क्या है उसको जान लेते हैं। जो लेमडा नॉट सी है ये आपके आ, ये है आपका जो है मोलर कंडक्टिविटी है, किसकी है, ये होगी आपकी molar conductivity, conductivity of cation, और ये जो होगी मोलर कंडक्टिविटी ऑफ एनायन, ठीक है, बस इतना याद रखना है इसमें। उसके बाद आपके पास आता है, अगर कोई इनफाइनाइट डाइल्यूट किया गया कोई आ, अगर किसी सॉल्यूशन को इनफाइनाइट डाइल्यूट किया जाए, है ना, for infinite, infinite dilution, dilution for infinite dilution के लिए अगर इक्विवेलेंट कंडक्टेंस निकालते हैं तो आपका हो जाएगा ये not equivalent conductance, not equivalent is equal to हो जाएगा lambda naught cation plus lambda naught anion, है ना, ये हो जाएगा। और ये किसके लिए हो बताओ, इनफाइनाइट के लिए होगा, सही है। उसके बाद चलते हैं अगला वाला, अगला वाले को देखते हैं। देखो भाई अगला आता है डिग्री ऑफ डिसोसिएशन, है ना, डिग्री ऑफ डिसोसिएशन आता है। ये होता है molar conductance at a given concentration, molar conductance at given concentration upon क्या हो जाएगा बताओ, molar conductance at at infinite dilution, infinite dilution, या फिर इसका ही फॉर्मूला, इसको ना अल्फा से डिनोट किया जाता है और इसका फॉर्मूला देख लें, मोलर कंडक्टेंस एट आपका गिवन कंसंट्रेशन अपॉन क्या हो जाएगा, molar conductance at infinite dilution, ठीक है, ये बन जाएगा। अच्छा, इसके बाद इसके बाद आपका शुरू होता है, अ, फैराडे का फर्स्ट लॉ, ठीक है ना, या फिर हाँ इससे पहले आपका होगा molar conductivity at infinite dilution for weak electrolyte. तो इसमें कोई दिक्कत नहीं, ये तो बहुत इजी है। फैराडे लॉ, फैराडे का first law, first law of Faraday को देखते हैं। First law, first law of, first law of Faraday, Faraday, ठीक है ना। फैराडे का फर्स्ट लॉ क्या बोलता है बताते हैं कि <clears throat> W is equal to, W is equal to Z I T into क्या हो जाता है, सॉरी जेड आई टी, या फिर इसी को जेड क्यू बोलते हैं, जेड, ठीक है ना, या इसी को बोला जाता है इलेक्ट्रोकेमिकल इक्विवेलेंट। क्या बोला जाता है, इलेक्ट्रोकेमिकल, इलेक्ट्रोकेमिकल इक्विवेलेंट, इक्विवेलेंट, ठीक है। अब देखो आई बराबर यहाँ पे जो होती है, आई को बोला जाता है, अच्छा ये तो Z की वैल्यू हुई है, ठीक है, ये तो Z हो गया, Z को क्या बोलेंगे, इलेक्ट्रोकेमिकल इक्विवेलेंट। तो आई यहाँ पे आपका होता है current passed, current, current passed, current passed for time, for time T second, ठीक है, ये हो जाता है। अच्छा सेकेंड लॉ क्या बोलता है फैराडे का, ये फैराडे का सेकेंड लॉ, अब ये तो फर्स्ट हो गया, second law, Faraday second law, ठीक है, सेकेंड लॉ ऑफ फैराडे क्या बोलता है उसको देखो, weight of metal, weight of metal A upon क्या हो जाएगा बताओ, वेट ऑफ मेटल बी। ठीक है, या फिर आप इक्विवेलेंट निकाल सकते हैं। हाँ, एक चीज़ को ध्यान रखें, one Faraday is equal to होता है नाइन्टी सिक्स फाइव हंड्रेड, है ना, कूलम। ठीक है, अच्छा उसके बाद चलते हैं सबसे ज़्यादा इम्पोर्टेंट और जो पूछा जाता है वो है आपका ई सेल, है ना। ई सेल पूछा जाएगा, ई सेल से क्वेश्चन आने के चांसेस होते हैं। तो ई सेल बराबर होता है ई नॉट कैथोड, है ना, ई नॉट कैथोड माइनस क्या हो जाता है बताओ, ई नॉट ऑफ एनोड। ठीक है ना, जैसे ऐसे ही आपका एक सेल बनेगी तो सेल में क्या हो जाएगा बताओ, इधर की तरफ क्या हो जाएगी, एनोड होगी, यहाँ पे क्या लगा होगा बताओ, हमेशा ब्रिज लगा होगा, है ना, ई नोट, और ये ब्रिज लगा होगा, ये क्या होगा बताओ, आपके पास कैथोड होगा। तो यहाँ से इलेक्ट्रॉन किसकी तरफ जा रहे होंगे आपका, कैथोड की तरफ जा रहे होंगे। तो इसको ऐसे भी याद कर सकते हो, A B C, anode bridge cathode. ठीक है ना, तो आपका ई सेल ऐसे निकाला जाता है, E naught cathode minus E naught of anode. सही है। अच्छा इसके बाद, अच्छा ये तो आपका एक फॉर्मूला, फिर अगर आ, आपका इसका एक दूसरा फॉर्मूला होता है उसको भी लिख लें। दूसरा फॉर्मूले को लिखना <clears throat> ई नॉट के लिए जो दूसरा फॉर्मूला आता है उसको लिख लेते हैं भाई। दूसरा जो फॉर्मूला है वो होता है आपका E cell is equal to, है ना, E cell is equal to E naught cell, E naught cell, है ना, E naught cell minus zero point zero five nine one upon N आ जाएगा, लॉग, लॉग, है ना, रिड्यूस्ड स्टेट क्या हो जाएगा बताओ, रिड्यूस्ड, रिड्यूस्ड स्टेट, है ना, रिड्यूस्ड स्टेट अपॉन क्या हो जाएगा बताओ आपका, ऑक्सीडाइज्ड स्टेट की कंसंट्रेशन, ऑक्सीडाइज्ड स्टेट। ये है क्या समझें, एनोड से इलेक्ट्रॉन जाएगा कैथोड की तरफ, तो एनोड में जो भी मेटल प्रेजेंट होगा उसके इलेक्ट्रॉन कम हो रहे हैं। इसका मतलब क्या माना जाएगा कि ये जो एनोड है ना, इससे इलेक्ट्रॉन चले गया, तो जब इलेक्ट्रॉन रिमूव होता है तो उसको क्या बोलते हैं, ऑक्सीडेशन बोलते हैं। इसका मतलब आपका क्या हो जाएगा, और जो कैथोड होगा मतलब कैथोड अपॉन एनोड भी बोला जा सकता है इसी को ना, कैथोड अपॉन एनोड भी। जैसे रिड्यूस्ड स्टेट क्या हो जाएगा आपका, कैथोड हो जाएगा, इसमें कितनी कंसंट्रेशन दे रखी है, और ऑक्सीडाइज्ड स्टेट मतलब जो एनोड होगा उसमें कितनी कंसंट्रेशन दे रखी है। ठीक है, ये हो गया।
और मान लीजिए, हाँ इसी चैप्टर में एक और चीज़ है, मान लीजिए फॉर अ सेल, अगर मैं बात करता हूँ फॉर अ सेल की, किसी सेल के लिए अगर मैं बात करता हूँ और ये सेल कुछ ऐसी है, मान लीजिए कि स्टार्टिंग में ए है कंसंट्रेशन ए का प्लस बी ऑफ बी है, ये देता है X of X plus Y of Y अगर देता है, ठीक है। तो इसके लिए ना हम ई नॉट कैसे निकालेंगे, देखो इसके लिए हम ई सेल की वैल्यू कैसे लिखेंगे उसको ध्यान दो। ई सेल बराबर हो जाएगा हमारा ई नॉट ऑफ सेल है minus zero point zero five nine one upon क्या हो जाएगा बताओ, एन लॉग, ठीक है, लॉग। अब देखो ये आपका क्या है, प्रोडक्ट, प्रोडक्ट अपॉन क्या होता है, रिएक्टेंट। ये कहाँ से भी आता है बताओ, लॉ ऑफ मास एक्शन से। तो यहाँ पे क्या हो जाएगा आपका कंसंट्रेशन ऑफ कैपिटल एक्स की पावर स्मॉल एक्स है ना, into concentration of capital Y की पावर स्मॉल वाई अपॉन क्या हो जाएगा बताओ, कंसंट्रेशन ऑफ ए की पावर क्या हो जाएगा बताओ, स्मॉल ए, और कंसंट्रेशन ऑफ बी की पावर क्या हो जाएगा, स्मॉल बी हो जाएगा। सही है भाई। अच्छा, उसके बाद अगर गिब्स फ्री एनर्जी के साथ बात किया जाए इसकी ना, अगर आपसे पूछा जाए बताओ कि गिब्स फ्री एनर्जी के साथ इसका क्या रिलेशन होगा, तो डेल्टा जी नॉट होगा। सुनना, डेल्टा जी नॉट बराबर होता है minus N F E naught of cell. इसमें ध्यान दे जी, जो एन है इस, ये होते हैं number of electron changed, changed. F Faraday होता है, है ना, 96,500 है ना, और ये क्या कूलम होता है, और ई नॉट सेल आपको दिया ही होगा, ठीक है। ये हो गया आपका, इससे आप डेल्टा जी की वैल्यू निकाल सकते हो। कब, जब ये स्टैंडर्ड स्टेट में हो। किस स्टेट में, स्टैंडर्ड। स्टैंडर्ड स्टेट का मतलब जानते हो क्या होता है? स्टैंडर्ड स्टेट का मतलब होता है कि टेम्परेचर कितना दिया हो बताओ, 25 डिग्री सेल्सियस दिया हो, ठीक है। अच्छा, अगर आ, अगर ऐसा कुछ मेंशन ना हो कि टेम्परेचर मेंशन ना हो, तो ऐसे केस में जो आपकी डेल्टा जी की वैल्यू आती है उस वो उसमें थोड़ा सा चेंज आ जाता है। If T is given, T is given. अच्छा, ये वाला जो फॉर्मूला है, ये फॉर्मूला तब लगेगा टी गिवन ना हो तो तब आपको 25 मान के चलना है। अगर टी कुछ दे रखा है तो ऐसे ऐसे केस में हो जाएगा आपका डेल्टा जी नॉट बराबर हो जाएगा माइनस ऑफ आर टी, है ना, L N K is equal to minus, या फिर है ना एल एन को हटाएंगे तो ये ये वैल्यू आ जाती है minus two point three zero three, है ना, log sorry R T, sorry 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 एक सेकेंड, ये आ जाएगा आपका, ये आ जाएगा जी इतना सा, है ना, Two point three zero three R T, है ना, आर टी, आर भी दिया होगा गैस कांस्टेंट की वैल्यू। लॉग कितना हो जाएगा बताओ, लॉग आपका हो जाएगा के, के बराबर हमेशा क्या होता है बताओ, प्रोडक्ट अपॉन रिएक्टेंट, कंसंट्रेशन की बात कर रहे हैं, ठीक है। उसके बाद चलते हैं, देखो कि अगर आपको थर्मोडायनेमिक एफिशिएंसी पूछी है ना, अगर क्या पूछी बता, अच्छा इसको ना अगर मैं मान के चलूं एन की वैल्यू, अच्छा आर टी एफ की सबकी वैल्यू मैं अगर रख देता हूं तो ऐसे केस में आपको बहुत मतलब एक फार्मूला और जनरेट होके आता है। अच्छा एक फार्मूला और जनरेट होके आता है ई नॉट ऑफ का, है ना, ई not cell का एक फार्मूला लिख लीजिए आप लोग। ये कब जनरेट होके आता है उसको बताता हूँ, zero point zero five nine one upon कितना आ रहा है बताओ, एन, लॉग क्या हो जाएगा बताओ, के हो जाएगा, है ना। ये कब होता है, जब आपके पास टेम्परेचर कितना दिया हो बताओ, 25 डिग्री सेल्सियस दिया हो, ठीक है। ऐसे केस में आप आर की वैल्यू रखेंगे 8.314, आर बराबर रख देंगे 8.314, है ना। ये वाली वैल्यू रखेंगे किस वाले में बताओ, ये जो ऊपर वाली वैल्यू आ रही है, है ना, ये कौन सा कहाँ गया, हाँ ये same to same to same है, कोई दिक्कत नहीं है ना, ये इसको कर सकते हैं आप। अच्छा उसके बाद क्या है, पीएच, है ना, हाइड्रोजन सेल के लिए एक ना पीएच आता है। पहले तो हाइड्रोजन सेल को डिनोट कैसे करते हैं उसको समझ जाते हैं। फॉर हाइड्रोजन सेल, है ना, for hydrogen cell, for hydrogen cell, hydrogen cell की मैं बात करूं तो हाइड्रोजन सेल को डिनोट करते हैं ई ऑफ, है ना, सुनना, E of H positive gives H two, सही है, is equal to, है ना, E naught of, E naught of H positive gives, H positive gives H two, है ना, माइनस, ठीक है, zero point zero five nine one, है ना, log, log one upon concentration of H positive ion. ये है फॉर्मूला हाइड्रोजन, हाइड्रोजन सेल के लिए, ठीक है। क्या आपको समझ में आए? अच्छा उसके बाद ना इसी को ऐसे भी लिखा जा सकता है कि अगर मैं ये कहूँ पीएच लिखूँ, अगर मैं कहीं पे ना, अगर मैं पीएच की बात करता हूँ तो आपको पता है पीएच बराबर क्या होता है, minus log of concentration of H positive ion भी होता है।
है ना। तो मैं ये भी लिख सकता हूँ, इसका मीनिंग ये भी निकल जाएगा कि आपका ई ऑफ एच पॉजिटिव से लेके एच टू, है ना, is equal to E naught of, या फिर ई नॉट को नहीं लिखें, ई नॉट अगर जीरो हो जाए, हाँ ई नॉट अगर जीरो हो जाए तो क्या हो जाएगा, जीरो माइनस होती ही है, ई नॉट एच टू के लिए जीरो ही होती है, है ना। तो कितना हो जाएगा, zero point zero five nine one, है ना, और क्या हो जाएगा बताओ, पी एच। आई होप ये आपको क्लियर हो गया। अच्छा, इसके लिए हाइड्रोजन सेल के लिए ई नॉट की वैल्यू हमेशा zero point zero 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 इतना हो जाता है। तो यहाँ पे अगर आप यहाँ पे इस वाले में जीरो जीरो रखते हो तो आपका कुछ ये आ जाएगा, ठीक है, ये हो गया। उसके बाद अच्छा कुछ रिएक्शन बताते हैं, कुछ ना कभी-कभी, अ, रिलेशन पूछ लेता है, तो रिलेशन क्या पूछता है उसको समझाता हूँ कि, अ, फ्री एनर्जी और सेल पोटेंशियल के बीच में रिलेशन पूछ लेगा, यानी कि relation, relation between free energy and cell potential, cell potential, ठीक है। तो इसमें रिलेशन क्या होता है, अगर मैं बात करूं किसी टाइप ऑफ रिएक्शन की, है ना, टाइप ऑफ रिएक्शन की अगर मैं बात करूं, और सेकंड चीज़ मैं ये कहूं कि डेल्टा जी, है ना, डेल्टा जी की वैल्यू पॉजिटिव या नेगेटिव, और मैं अगर ई की भी बात करूं ये पॉजिटिव होगी या नेगेटिव, और टाइप ऑफ सेल की बात करूं मैं, है ना, टाइप ऑफ सेल, इतनी चीज़ें अगर मुझे देखनी है। अगर मान लीजिए टाइप ऑफ रिएक्शन, सुने जी, अगर मान लीजिए टाइप ऑफ रिएक्शन में ये रिएक्शन कोई स्पॉन्टेनियस हो, स्पॉन्टेनियस हो, तो ऐसे केस में डेल्टा जी क्या हो जाता है बताओ, नेगेटिव होता है। और, और डेल्टा जी नेगेटिव होने का मतलब ई की वैल्यू हमेशा क्या हो जाएगी बताओ, पॉजिटिव होगी, ठीक है। और ऐसे तभी होता है जब सेल क्या हो बताओ, गैल्वेनिक सेल हो, क्या हो बताओ, गैल्वेनिक, गैल्वेनिक, गैल्वेनिक सेल हो। अब मान लीजिए आपके पास दे दिया किसी ने नॉन स्पॉन्टेनियस, क्या दे दिया बताओ, नॉन स्पॉन्टेनियस, तो ऐसे केस में डेल्टा जी की वैल्यू क्या हो जाएगी, पॉजिटिव, और ई की वैल्यू क्या हो जाएगी बताओ, नेगेटिव। और ये हमेशा आपका कौन से सेल में होता है बताओ, इलेक्ट्रोलाइटिक सेल में होता है। किस सेल में होता है बताओ, इलेक्ट्रोलाइटिक सेल।
चौथा, मान लीजिए कहीं ना इक्विलिब्रियम आ गई, क्या आ गई बताओ, इक्विलिब्रियम आ गई। तो इक्विलिब्रियम के केस में डेल्टा जी भी क्या होता है बताओ, जीरो, ई भी क्या हो जाता है इसमें जीरो। ये तभी होता है कोई रिएक्शन, कोई सेल क्या हो जाए अगर बताओ, डेड हो जाए, क्या हो जाए बताओ, डेड सेल हो जाए कोई, है ना, कोई सेल क्या हो जाए बताओ, डेड, यानी कि वो काम करना बंद कर दे, तब डेल्टा जी भी क्या हो जाएगा जीरो और ई भी क्या हो जाएगा उसमें जीरो होगा। तो केमिकल इक्विलिब्रियम का इतना ही फंडा है। अगला है आपके पास केमिकल काइनेटिक्स, ठीक है। नेक्स्ट है आपका केमिकल काइनेटिक्स, सुना, chemical, chemical kinetics, chemical kinetics की कहानी सुनते हैं। केमिकल काइनेटिक्स में बेसिकली हम बात करते हैं, अगर कोई रिएक्शन जा रही है, मान लीजिए एक रिएक्शन है एक्स से वाई की तरफ जा रही है, तो एक्स से वाई में जाने के लिए कितने रेट, कितनी स्पीड से गया एक। दूसरा, ये जब डिसअपियर हो रहा था एक्स तो उसका रेट क्या था, और अपीयर हो रहा था वाई तो तब का क्या रेट था। तो रेट ऑफ सबसे पहले क्या लिखा जाता है उसको ध्यान दो। सबसे पहले आपको लिखा जाता, आपने लिखना है रेट ऑफ डिसअपियरेंस। क्या लिखना है बताओ, rate of disappearance, dis disappearance किसका, ऑफ एक्स का। एक्स का डिसअपियरेंस कैसे निकालेंगे बताओ, minus D of X upon क्या हो जाएगा बताओ, डी टी, टाइम के साथ, है ना। ऐसे ही अब फॉर्म हो रहा होगा कौन सा, वाई फॉर्म हो रहा है यहाँ पे, वाई क्या हो रहा है बताओ, फॉर्म हो रहा है। इसका मतलब क्या करेंगे, rate of formation of Y, formation of Y, ठीक है ना। तो वाई के फॉर्मेशन में क्या होगा बताओ, ये माइनस डी एक्स हो रहा है तो यहाँ पे इसकी कंसंट्रेशन क्या होगी, बढ़ेगी, तो ये क्या हो जाएगा बताओ, डी ऑफ वाई अपॉन क्या हो जाएगा बताओ, डी टी हो जाएगा। सही है, इतना हो गया। अच्छा, उसके बाद हम ना रेट निकालते हैं। एक कोई मान लीजिए कोई रिएक्शन है, कोई है एक रिएक्शन मान लो x प्लस वाई दे रहा है आपका टू जेड दे रहा है, क्या दे रहा है बताओ, ये टू जेड दे रहा है। तो ऐसे केस में ना जो रेट होगा, सुनना, जो रेट होगा वो रेट हो जाएगा माइनस डी एक्स अपॉन क्या हो जाएगा बताओ, डी टी, है ना, इज इक्वल टू क्या हो जाएगा बताओ, माइनस एक्स की वैल्यू क्या हो रही है, घट रही है ना, इसी का माइनस क्या हो जाएगा बताओ, minus of D Y upon क्या हो जाएगा, डी टी हो जाएगा, इज इक्वल टू क्या हो जाएगा बताओ भाई। अच्छा, यहाँ पे ना आपको एक चीज़ ध्यान देना है, जितनी आपकी स्टोइकियोमेट्री लिख रखी हुई ना उसको वन अपॉन में कर देना है। जैसे टू जेड बन रहा है तो यहाँ पे हो जाएगा one upon two D Z by क्या हो जाएगा डी टी, क्या हो जाएगा ये D Z by D T. Stoichiometry को अपॉन में कर देना है, सही है, ये हो गया। अच्छा, उसके बाद मान लीजिए आ, कभी ना कोई रिएक्शन अगर मान लो, हाँ इसी में कर देते हैं कि कोई रिएक्शन मान लीजिए क्या हो जाए बताओ, रिवर्सिबल हो जाए, क्या हो जाए बताओ, रिवर्सिबल या फिर इक्विलिब्रियम में हो जाए। For a reaction, reaction in equilibrium, ठीक है ना, और वो भी कौन सी हो बताओ, रिवर्सिबल हो। तो ऐसे केस में क्या होगा, अगर कोई एक्स से क्या बना रहा है बताओ, वाई बना रहा है, और वाई से क्या बन रहा है बताओ, एक्स बन रहा है, तो इसमें क्या हो जाएगा, ये वाई बन गया ना। अब देखो आपका क्या हो जाएगा, डी एक्स अपॉन क्या हो जाएगा बताओ, D T is equal to, ऐसे केस में क्या हो जाएगा बताओ, D x upon D T ही होगा। लेकिन ये जो D x upon D T है ये कौन सा होगा बताओ, कौन सा होगा, फॉरवर्ड वाला होगा। कौन सा होगा बताओ, फॉरवर्ड होगा। और ये कौन सा होगा बताओ, बैकवर्ड होगा। बैकवर्ड की तरफ ऐसे जाएगी रिएक्शन और फॉरवर्ड की तरफ ऐसे जाएगी। और अच्छा सॉरी माइनस है ना, ये क्या आ जाएगा बताओ, माइनस। तो ओवरऑल वहाँ पे आपको चेंज, रेट में चेंज नहीं मिलेगा, यानी कि क्या हो जाएगा, ये जीरो हो जाएगा, ठीक है। अच्छा जीरो ऑर्डर रिएक्शन को पढ़ते हैं, जीरो ऑर्डर से लेके थर्ड ऑर्डर तक पहुँचते हैं, ठीक है, जीरो ऑर्डर तक पहुँचते हैं। देखो जीरो ऑर्डर के लिए क्या होता है, for zero order reaction, for zero order reaction, for zero order reaction के बराबर क्या हो जाता है बताओ, एक्स अपॉन क्या हो जाता है बताओ, टी हो जाता है, है ना, change in x upon T time के दौरान। अब एक, एक चीज़ है, यानी कि आ, अगर आपसे कभी पूछा जाए कि भाई जो रेट होता है ना वो क्या होता है, तो रेट के लिए आप बोलेंगे चेंज इन, है ना, चेंज इन कंसंट्रेशन अपॉन हमेशा क्या होगा बताओ, टाइम। यानी कि टाइम के रेस्पेक्ट में कोई भी कंसंट्रेशन कितना चेंज हुआ है वही रेट होता है, ठीक है। तो अब यहाँ पे अच्छा ये तो आपका जनरल फॉर्मूला बन जाता है फर्स्ट ऑर्डर के लिए, लेकिन इसका टी हाफ क्या पूछता है, तो T half is equal to हमेशा इसका होता है ए अपॉन क्या हो जाता है बताओ, टू के हो जाता है। क्या हो जाता है, ए अपॉन टू के, याद रखना ए अपॉन टू के, ठीक है, टी हाफ की वैल्यू। ऐसे ही अगर फर्स्ट ऑर्डर रिएक्शन आए, for for first order reaction, first order reaction, first order reaction के लिए जो के होता है, के बराबर हो जाता है two point three zero three, है ना, अपॉन में टी, है ना, T log A upon A minus X, बस 2.303 upon T log A upon A minus X. तो यहाँ पे जो ए है ना, ए क्या है उसको समझते हैं। ए है इनिशियल कंसंट्रेशन, क्या है बताओ, इनिशियल, इनिशियल कंसंट्रेशन। और जो आपका टी है, टी क्या है बताओ, टाइम है, टी बराबर क्या है बताओ, टाइम। और जो एक्स है ना, एक्स बराबर है आपका मतलब amount that, uh, uh, that has reacted, है ना, amount that, that has reacted, जो रिएक्ट हो चुकी है अमाउंट, ठीक है ना। तो ये हो गया आपके पास। अच्छा, अगर मैं फर्स्ट, फर्स्ट, फर्स्ट ऑर्डर की हाफ लाइफ की बात करूँ, है ना, टी हाफ की, है ना, मतलब मैं अगर बात करूँ टी हाफ, टी एक बट्टे दो, टी हाफ की अगर मैं बात करता हूँ तो इसके लिए फॉर्मूला होता है भाई, बहुत याद रखने वाला फॉर्मूला है, वो होता है आपका 0.693, है ना, क्या होता है बताओ, 0.693 अपॉन, है ना, अपॉन में क्या हो जाता है की, ठीक है, ये हो गया। उसके बाद आपके पास क्या आ जाएगा, हम्म, अच्छा टी सेवेंटी फाइव। अच्छा कभी भी ना हम एक काम कर सकते हैं, जैसे आ, टी को निकाल सकते हैं, कोई भी टी बराबर क्या हो सकता है बताओ, टी सेवेंटी फाइव को निकाल सकते हैं हम। टी सेवेंटी फाइव का फॉर्मूला लिख लीजिए आप फर्स्ट ऑर्डर के लिए, T seventy five, T seventy five के लिए इंपॉर्टेंट फॉर्मूला रहेगा आपका two into two into T fifty. और टी नाइन्टी नाइन सुनना, टी नाइन्टी नाइन पॉइंट कितना बताओ, नाइन बराबर होता है टेन इंटू टी फिफ्टी। ये दो फॉर्मूले याद होने चाहिए, यानी कि 99% टी टेम्परेचर टाइम 99 में कितना रेट, ये सब चीज़ें हैं ना। या फिर आपको अच्छा एक क्वेश्चन और पूछा जाता है जो सबसे इंपॉर्टेंट रहता है, T eighty seven point five is equal to होता है थ्री इंटू टी फिफ्टी, ठीक है। अच्छा फिर सेकेंड ऑर्डर में चलते हैं। सेकेंड ऑर्डर के लिए क्या करना है ध्यान दें, सेकेंड ऑर्डर में है आपका के बराबर one upon T into X upon, है ना, एक्स अपॉन है आपका A into A minus X होता है। Second order one upon T है ना, one upon one upon T X upon A into A minus X. और इसके लिए टी हाफ की वैल्यू भी लिख लीजिए, टी हाफ बराबर हो जाता है इसका वन अपॉन के ए, और के तो आपको पता है, ए भी आपको क्या बताओ पता ही है, ठीक है। अच्छा, अब एक चीज़ है ना कि इतना सब नहीं करें तो हाफ लाइफ अगर मैं जानना चाहूँ किसी भी एन एथ रिएक्शन के लिए, ठीक है ना, यानी कि मैं ये जानना चाहूँ for nth reaction, for, for nth reaction half life is, half life is, ये आती है, सुनो, T half is directly proportional to concentration of A naught, है ना, की पावर वन माइनस एन, एन बराबर order of reaction, order of reaction, सही है, ये आ जाएगा आपका। उसके बाद, आ, उसके बाद आता है आपका, चलिए अब टी हाफ की तो ये बात हो गई ना। अगर मान लीजिए आपको बोल दिया कि टी कितना, आपको पूछ दिया कि टी कुछ भी हो वन अपॉन एन की वैल्यू, तो उसके लिए भी फॉर्मूला होगा two point three zero three upon, है ना, two point three zero three upon क्या हो जाएगा के, है ना, लॉग, लॉग हो जाएगा N upon N upon N minus one. आप फॉर्मूला इससे भी निकाल सकते हैं, ठीक है। अच्छा, उसके बाद अर्हेनियस इक्वेशन, अर्हेनियस इक्वेशन होती है जो, है ना, Arrhenius equation, Arrhenius equation, Arrhenius equation क्या होती है? अर्हेनियस इक्वेशन में जो, अ, रेट कांस्टेंट के होता है, के इज इक्वल टू क्या होता है उसको ध्यान दें, लॉग, लॉग ए, है ना, minus E A upon two point three zero three R T, two point three zero three R T, ये ठीक है। अच्छा, ये हो गया आपका केमिकल काइनेटिक्स का पूरा ओवरव्यू जो कि आपके एग्जाम के लिए इंपॉर्टेंट है। अगला चलते हैं सरफेस केमिस्ट्री, किसमें चल रहे हैं बताओ? सरफेस केमिस्ट्री, सरफेस केमिस्ट्री सबसे छोटा टॉपिक है और इसमें कुछ ही फॉर्मूले याद रखने होते हैं। मतलब मैं तो कहता हूँ कि चार लाइन का चैप्टर है। इसमें ना याद क्या क्या करना है उसको बता देता हूँ। पहला है आपका फ्रेंडलिक एब्जॉर्प्शन आइसोथर्म है, फ्रेंडलिक, फ्रेंडलिक एड्जॉर्प्शन आइसोथर्म, ठीक है। और इसका फॉर्मूला होता है X upon M, X upon M is equal to K P की पावर है ना वन अपॉन एन, या फिर X upon M is equal to K है ना सी की पावर वन अपॉन एन। ये प्रेशर और ये क्या कंसंट्रेशन, ठीक है। यानी कि अगर मैं बोलूं कि x क्या है तो x बराबर होगा amount of, amount, amount of absorbate, absorbate और m is equal to हो जाएगा आपका gram of absorbent at pressure, ठीक है ना, gram of adsorbent at pressure, ठीक है। और C is equal to होता है आपका कंसंट्रेशन, क्या होता है बताओ, कंसंट्रेशन है ना, K and N, जो K and N होते हैं, सॉरी स्मॉल n होते हैं कांस्टेंट, और हमेशा जो n होगा वो ग्रेटर देन क्या होगा बताओ, वन होगा। उसके बाद आता है लैंगमियर, लैंगमियर एब्जॉर्प्शन आइसोथर्म क्या बोलता है, एब्जॉर्प्शन आइसोथर्म ये क्या बोलता है, इसको देखो, ये होता है x upon M is equal to हो जाता है ये A P upon one plus B P, ठीक है। अच्छा, उसके बाद अगर मैं एक बार बताऊं, ए और बी तो आपके कांस्टेंट हो गए, पी क्या हो गया, X and X upon P and ये तो ये हो गया। अच्छा, उसके बाद ये होता है अगर एट लो प्रेशर की बात करूं, है ना, एट लो प्रेशर, तो ऐसे केस में ना ये फॉर्मूला आ जाता है X upon M is equal to हो जाता है केवल ए पी बचता है। और अगर मैं एट हाई प्रेशर की बात करूं, किसकी बात करूं, हाई प्रेशर की बात करूं, तो ऐसे में ये बन जाता है भाई एक्स अपॉन एम है ना is equal to A upon B, इतना ही है। ये है सरफेस।
आ, फिर आता है आपका पी ब्लॉक तो हो गया है, है ना, और उसके बाद आपका आता है डी और एफ ब्लॉक। डी और एफ ब्लॉक भी आपका एक पेज का है। डी और एफ ब्लॉक में देखते हैं कि डी और एफ ब्लॉक है ना, डी एंड एफ ब्लॉक, इसमें से इंपॉर्टेंट क्या है उसको देखते हैं। देखो इसमें ना सबसे पहले तो जनरल इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन है फॉर डी ब्लॉक, है ना, for D block general electronic, general electronic configuration, configuration ये क्या है इसको तो समझते हैं। इसका ना <clears throat> अच्छा डी ब्लॉक एलिमेंट को ट्रांजिशन एलिमेंट भी बोलते हैं। इसको क्या बोला जाता है बताओ, ट्रांजिशन एलिमेंट, ट्रांजिशन एलिमेंट। तो इसमें होता है इसका electronic configuration N minus one है ना, ये होता है डी वन टू टेन है ना, और एन एस, एन एस क्या हो जाएगा ज़ीरो टू टू, ठीक है। ये इनका जनरल इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन होता है। जैसे मान लीजिए स्कैंडियम की मैं बात करूं, स्कैंडियम इसका क्या होता है बताओ, 21 होता है, है ना, 21 होता है। तो अगर मैं ये कहूँ कि भाई इसका इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन क्या होगा, तो ये है आपका फोर्थ उसका पीरियड का, तो इसमें क्या हो जाएगा बताओ, फोर्थ जाएगा, हाँ फोर्थ होगा ना, फोर्थ का ही होगा, है ना, फोर्थ का अगर ये होगा तो यहाँ पे क्या हो जाएगा बताओ, आपका जो बनेगा फोर्थ पीरियड होगा, तो एन की वैल्यू एन बराबर कितना आ जाएगा, फोर आ जाएगा। तो इसमें क्या हो जाएगा, एन अगर फोर आएगा तो एन माइनस वन क्या हो जाएगा बताओ, थ्री हो जाएगा, यानी कि थ्री डी है ना, वन टू कितना टेन, और फोर एस कितना हो जाएगा बताओ, जीरो टू टू। इसका इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन इनमें से कुछ आ सकता है, है ना, हो सकता है इसका थ्री डी वन ही वन आए, है ना, फोर एस टू आ जाए, है ना, फोर एस क्या आ जाए बताओ टू, होता भी यही है, थ्री डी कितना वन और फोर एस कितना हो जाता है बताओ टू, या इसको इधर के लेके आओ। अब एक चीज़ है, ये तो फर्स्ट सीरीज के लिए हो गया, सेकंड सीरीज के लिए क्या क्या हो जाएगा बताओ, उनका एन की वैल्यू कितनी आती है बताओ, फाइव आती है। और जो इसके बाद जो थर्ड सीरीज होती है ट्रांजिशन की, एन is equal to कितना आ जाएगा, सिक्स आ जाएगा, सही है। तो इसको बोला जाता है थर्ड ट्रांजिशन सीरीज, स्कैंडियम से लेके स्कैंडियम, टाइटेनियम, वेनेडियम, Chromium, manganese, iron, cobalt, nickel, copper और जिंक, ये सब के सब क्या होते हैं बताओ? थ्री डी होते हैं। क्या होते हैं बताओ? ये थ्री डी होते हैं। अगर फोर डी की बात करूं तो यारी जरा निभाना, निभाना, मौत तक रुकावटें राही पर आएंगी सारी, ठीक है। उसके बाद अगला वाला, ला हफ्ता वरना ओसामा से इराक में पिटाऊंगा। ये होते हैं फाइव डी वाले, ये होते हैं फोर डी वाले, है ना, फोर डी वाले होते हैं। और ये कौन से होते हैं बताओ? थ्री डी वाले होते हैं, ठीक है। उसके बाद इनसे ना मोस्टली जो पूछा जाता है इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन के बाद वो होता है मैग्नेटिक मोमेंट। क्या होता है बताओ? Magnetic moment. Magnetic moment generate होता है आपका, magnetic moment generates from, generates from, from unpaired, unpaired electrons, ठीक है। तो इसमें ना मैग्नेटिक मोमेंट को किया जाता है म्यू से रिप्रेजेंट किया जाता है। म्यू is equal to एक फॉर्मूला होता है N, N plus one, two sorry, और ये होता है बोर मैग्नेटॉन होता है इसकी यूनिट, ठीक है। और ये जो एन होता है, स्मॉल एन बराबर होता है नंबर ऑफ अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन्स। क्या हो जाता है बताओ? नंबर ऑफ अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन्स, सही है। अच्छा, उसके बाद है एफ ब्लॉक। ये तो आपका डी ब्लॉक इतना हो गया, ठीक है। इसके बाद लिए चलते हैं आपको एफ ब्लॉक में। एफ ब्लॉक के लिए ना जनरल है ना, जनरल इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन की अगर मैं बात करता हूँ तो इनका इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन होता है फोर एफ लेंथेनाइट के लिए है, लेंथेनम होते हैं जो, उनके लिए फोर एफ है ना, ये फोर एफ सीरीज जो होती है की पावर हो जाती है एन, और जहाँ पे एन इज इक्वल टू होगा आपका one to fourteen, one to fourteen, ठीक है। और दूसरा होता है फाइव डी है ना, zero to one, zero to one, zero से लेके वन तक, और सिक्स एस कितना होता है बताओ, इसमें टू हो जाता है, ठीक है।
अच्छा ये तो लेंथेनाइ लेंथेनम होते हैं जो लेंथेनॉइड होते हैं, सॉरी लेंथेनॉइड होते हैं उनके लिए। एक्टिनॉइड के लिए क्या हो जाएगा? एक्टिनॉइड, एक्टिनॉइड के लिए क्या हो जाएगा बताओ? एक्टिनॉइड के लिए हो जाएगा भाई आ, अच्छा यहाँ पे ना एक चीज़ लगानी, जैसे रेडॉन, क्या लगा देनी है हमें एक्टिनॉइड वाले केस में? रेडॉन लगा देनी है। Radon five F, five F zero two कितना हो जाता है बताओ? फोर्टीन। कितना हो जाता है? Zero two fourteen. उसके बाद क्या आता है? Six D zero two two, ठीक है, और सेवन एस क्या हो जाता है बताओ? टू हो जाता है, ठीक है। और ये जो आर एन होता है ये क्या होता है बताओ? रेडॉन होता है। ये आपका डी और एफ ब्लॉक हो गया। उसके बाद चलते हैं कोऑर्डिनेशन में, ठीक है। कोऑर्डिनेशन में ना, कोऑर्डिनेशन वैसे बहुत ज़्यादा चैप्टर नहीं है, बहुत बड़ा चैप्टर नहीं है, बस हल्का फुल्का ही रहता है। उसमें आपको क्या क्या याद रखना है उसको बता देते हैं, और बाकी तो आप लोग कर लेंगे, ठीक है। कोऑर्डिनेशन को बहुत शॉर्ट तरीके से करते हैं। देखिए कोऑर्डिनेशन में ना दो तीन चीज़ें पूछता है। कोऑर्डिनेशन में क्या पूछता है? कोऑर्डिनेशन में आपको पूछता है भाई नोमेनक्लेचर। सबसे पहले तो I U P A C nomenclature, nomenclature. तो I U P A C nomenclature को जानने से पहले मेरे पास ना दो चार चीज़ें होंगे। मान लो एक है मेरे पास कोई कंपाउंड है के फोर एफ ई और सी एन का होल सिक्स, और यहाँ पे आ गया मेरे पास मान लीजिए कुछ नहीं, ऐसे ही छोड़ दिया मैंने। तो इसमें ना ये जो के फोर होता है इसको बोलते हैं आउटर मेटल। क्या बोलते हैं इसको बताओ? आउटर मेटल। इसको बोलते हैं कोऑर्डिनेशन, इस, इसको बोले बोलते थे। अच्छा ये हो गया आपका सेंट्रल मेटल आयन हो गया, और ये क्या हो गया सी एन क्या हो गया यहाँ पे लिगेंड्स हो गए। क्या हो गया बताओ? लिगेंड्स। तो इसका नाम हो जाएगा पोटेशियम हेक्सासाइनोफेरेट, ठीक है ना, इसका नाम हो जाएगा। तो I U P S C nomenclature से इंपॉर्टेंट क्या है उसको समझते हैं। मान लीजिए ना ये जो सी एन है ना, सी एन यहाँ पे जो सी एन लिगेंड लगा हुआ है इनके लिए पूछता है कि भाई आपके पास जो स्पेक्ट ये जो लिगेंड है इनकी ना स्पेक्ट्रोकेमिकल सीरीज पूछ लेता है। वो क्या पूछ लेता है बताओ? स्पेक्ट्रोकेमिकल सीरीज, स्पेक्ट्रोकेमिकल सीरीज। तो इसको याद कैसे करना है मेरे साथ देखना। सबसे पहले आपको हेलाइडों को लिखना है। किसको लिखना है बताओ? हेलाइडों। सबसे मतलब वो वाला हेलाइड कौन सा होता है, जैसे आयोडीन होता है आपका, है ना। तो आप क्या करेंगे बताओ, आयोडीन को लिख देंगे सबसे पहले। तो आपके पास कौन सा होगा बताओ, सबसे पहला आयोडीन, उसके बाद ब्रोमीन, फिर क्लोरीन, ऐसे कुछ आपके पास होगा iodine minus, I minus, B R minus, C L minus, है ना। उसके बाद लिखना है सल्फर वाले, उससे अग पीछे वाले ग्रुप के, यानी कि एस टू माइनस लिखना है। उसके बाद आपको लिखना है एन ओ, है ना, थ्री माइनस, फिर लिखना है आपको फ्लोराइड को एफ माइनस, फिर आएगा आपका ओ एच माइनस आएगा, उसके बाद आ जाएगा आपका ऑक्जेलेट आएगा, है ना, ऑक्जेलेट आएगा, उसके बाद आएगा आपका एच टू ओ आएगा, उसके बाद आएगा आपका पायरिडीन आएगा, उसके बाद आएगा आपका एन एच थ्री आएगा, उसके बाद आएगा ई एन आएगा, इथाइलिन डायमाइन बोलते हैं जिसको, है ना, और उसके बाद आएगा आपका एन ओ टू आएगा, क्या आएगा बताओ, इसके बाद एन ओ टू आएगा माइनस वाला, फिर आएगा आपका सी एन माइनस आएगा, फिर लास्ट में क्या आ जाएगा C O minus. These are the ligands. Ligand हमेशा क्या करेंगे, इलेक्ट-, इलेक्ट्रॉन देने का काम करेंगे सेंट्रल मेटल आयन को, क्योंकि उसके पास वैकेंट डी ऑर्बिटल होता है। उसके बाद आता है आपका delta T. Delta of tetrahedral निकालने का फॉर्मूला होता है जो हार्ड होता है, four upon nine delta O होता है, ठीक है ना। डेल्टा ओ हमेशा कितना हुआ, टेन डी क्यू के बराबर होता है। तो सी एफ एस सी अगर निकालनी है, है ना, सी एफ एस सी अगर निकालनी है तो सी एफ एस ई का फॉर्मूला होता है आपके पास minus of zero point four x plus zero point six y, है ना, इंटू डेल्टा ओ। और यहाँ पे क्या होता है ना, दरअसल मैं किस चीज़ की बात कर रहा हूँ उसको समझा देता हूँ। मान लो डी ऑर्बिटल कितने होते हैं, एक दो तीन चार पाँच होते हैं, तो ये स्प्लिट आउट कर जाते हैं। स्प्लिट आउट दो टाइप से करते हैं, ये एक होता है टी टू जी और क्या होता है, ये होता है ई जी, और ये क्या होता है बताओ, टी टू जी होता है। ये क्या होता है, टी टू जी होता है। तो यहाँ पे ना आ, जो वाई है ना, यहाँ पे जो ये वाई आया है, ये वाई आया है आपका number of electrons in E G orbitals, number of electron in E G orbitals, ठीक है। और जो आपका एक्स होगा वो किसमें आएगा, एक्स बराबर आ जाएगा नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन इन, है ना, किसमें, टी टू जी ऑर्बिटल, ठीक है। तो ये हो गया। एक और लास्ट रूल है इसका कोऑर्डिनेशन का। कोऑर्डिनेशन में है एक इंपॉर्टेंट चीज जिसका नाम है ई ए एन रूल।
E A N rule. तो ई ए एन रूल क्या बोलता है? ई ए एन रूल का एक फॉर्मूला होता है, उस फॉर्मूले को आप लोग याद कर लेना। Atomic number, atomic number of the metal, metal minus number of electron lost, electron lost in ion formation, formation, अच्छा, in formation plus number of electrons gained from the donor atom, है ना, ऑफ द लिगेंड। मतलब ये हुआ कि जैसे एटॉमिक नंबर कितना है, ठीक है, उसके बाद जब कितना मतलब इलेक्ट्रॉन को लॉस किया और लास्ट में कितने इलेक्ट्रॉन को गेन किया, इसी को क्या बोलते हैं आपका ई ए एन रूल। ठीक है, ये हो गया आपका पूरा चैप्टर का ओवरव्यू इसका। फिर चलते हैं एल्डिहाइड, कीटोन और कार्बोक्सिलिक एसिड में। बहुत सिंपल सा चैप्टर है ये, कुछ भी नहीं है, है ना। और इस चैप्टर का ना आ, एक बढ़िया सा ओवरव्यू बना सकते हैं हम लोग, है ना, लास्ट चैप्टर होता है इसका। तो चलते हैं, देखो इसके बाद अमाइन भी बचता है, लगभग पाँच मिनट में ये पूरा चैप्टर हो सकता है। सुनना जी, एल्डिहाइड और aldehyde, ketone and carboxylic acid को चलते हैं। तो एल्डिहाइड का जो फॉर्मूला होता है वो होता है R C double bond O H होता है। कीटोन का फॉर्मूला होता है R C double bond O R होता है डैश, और कार्बोक्सिलिक एसिड का फॉर्मूला होता है R C double bond O R O H होता है। ठीक है, ये हो गया। अच्छा, इनमें ना आई यू पी ए सी नाम कैसे लिखते हैं बताओ? आई यू पी ए सी नाम लिखा जाता है, जैसे मान लो कार्बोक्सिलिक एसिड के लिए, आ, देखो इसके लिए आई यू पी ए सी नाम में लास्ट में अल लगाया जाता है, ठीक है, इसमें लगाया जाता है ओन लगाया जाता है, और इसमें क्या लगाया जाता है बताओ? ओइक एसिड, ओइक एसिड, या फिर बेंजीन एल्डिहाइड, या फिर एल्डिहाइड।
ये लगाया जाता है। एनीवे ये हो गया। अच्छा, इसकी ना इम्पोर्टेंट रिएक्शन को जानने से पहले ना कुछ नाम जान लेते हैं जो कि हमारे इसके लिए इम्पोर्टेंट है। आ, किसके लिए इम्पोर्टेंट है बताओ? जैसे important, some important reaction, Wurtz reaction की बात करूँ, है ना, वुर्ट्ज़ रिएक्शन से क्या बनेगा या फ्रीडल क्राफ्ट रिएक्शन हो गई, ये सारी की सारी चीज़ें देख लेते हैं। रिएक्शनों को देखते हैं। लगभग लगभग इसमें ना 19 रिएक्शन है, तो उसके लिए मैं आपको ना सेपरेट सी वो कर दूंगा, एक सेपरेट सी वो बना दूंगा, ठीक है। आ, तो ये जो 19 रिएक्शनें हैं, इन रिएक्शनों के लिए ना एक ना सेपरेट सी आपके लिए वीडियो बना दूंगा, ठीक है। तो thank you so much, इतनी वीडियो बनाते हैं आज के लिए, है ना, बहुत ज़्यादा लंबी हो गई। Thank you so much. अगर आपको वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें भाई को, और आ, बढ़िया तरीके से आपको सारे के सारे कॉन्सेप्ट बताए जाएंगे, ठीक है जी। तो बहुत बहुत धन्यवाद, बहुत बहुत धन्यवाद।